परकार के शबत ग्रहन की तैयारिया जोरो पर हैं सुमवार यानी 17 दसंबर को सुबत 10 बजे चैपुर के अलबर्ट हॉल पर शबत ग्रहन समारो होना है इस कारिकरम के लिए डियो पी ने आदिश चारी कर 43 आरे एस की और ड्यूटी लगपा दी है वहीं अधिकारियों के दल्ने अलबर्ट हॉल का जैसा भी लिया है तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं एतिहासिक हॉल है यह और यहां पे कल अशोग गहलोत सचिन पाइलट और साथ-साथ उनके जो मंत्री मंडल के चहरे होंगे वो सभी शपत लेने वाले हैं तस्वीरे हम आप तक सबसे पहले पहुँचाएंगे और उसके पहले जो तयारिया कैसी है इस पे हमारी नगाह है इस पे हमारी नसर है और तयारियों को लेकर पूरा अमना किस तरीके से अलबर्ट है वो फिलहाल हम आपको बता रही है डियोपी ने आदेश जो जारी किया ह उसके बारे में भी आप तक जानकारी अधिकारियों ने अलवर्ट हॉल का जायसा लिया है गहलोद सरकार का शर्पत ग्रहन समारो अलवर्ट हॉल में होगा आसाधी के बाद ये पहला मौका होगा जब प्रदेश की सरकार का शेफत ग्रहन अलबर्ट हॉल के बाहर होगा सची वाले में दो बैठके लेकर CSDB गुपता ने तमाम तयारियों की 360 डिग्रे समक्षा करते वे विभागों को ज़रूरी निर्देश दिये हैं बैठक लेकर CS ने विभाग के अधिकारियों की जिमदारी भी तैकर दी है वही प्रोटोकॉल में अब तक 54 आरेस अधिकारियों की डिटी लगा दी गई है सुरक्षा के लिए DGP O.P. गुल होत्रा और पुलिस आयुकत संजा गरबाल को दर्देशित किया गया है पारकिंग और जाता यात ववस्ता सुचान करने के लिए भी कहा है और खास तोर पर ये नर्देश दिये गए हैं कि शेहर के हिर्देस्थल अलबर्ट हॉल में समारो करने में आम जन को जादा तकलीफ ना हो समारो में कॉंग्रस अध्यक्ष राफूर गांधी के साथ कई दगच निता शामिल होने वाले हैं ये जो शपत ग्रेंट समारो है 17 तारीक सोमवार को 10.30 बजे शपत शुरू होगी और ये अल्बर्ट म्यूजियम के ओपर अमन्च वहां होगा और ये चोड़े रस्ते की तरफ फेसिंग जो न्यू गेट है उस तरफ फेसिंग होगा बैठने की व्यवस्ता मन्च किस सरslE से होगा पार्किंग की व्यवस्ता कहा होगी कौन से एंक्लोजर किस तरह से होंगे यह जी एड़ी पीड़ूडी और यह टीम हमारी अभी मौके पे जा रही है और सब ऑफिसर्स को उनकी ड्यूटीज बता दी गई है अकौर्डिंगली यह अपनी व्यवस्तों में जुड़ गए टाइम कम है तो यह आज रात और कल सवेरे से यह सारा चलेगा वहीं यह शो कहलोत और सचिर पालेट के शिपत ग्रहन समारों में यूपी का शक्ती प्रदर्शन भी देखने को मिलेगा यही वज़ा है कि 17 दिसंबर को मुख्य मंत्री और उप मुख्य मंत्री की शबत करहें में राहूल गाधी और मनमुहन सिंग शरकत करेंगे वही ममताब एनर्ची, मायावती, शरद यादो, अखिलेश यादो, तेजस्वी यादो, सीधाराम ये चूरी, हच्टी दिवेगोडा, फारुख अब्दुल्ला, चंदरबाबु नाइडो भी शरकत करेंगे तो M.K. स्टालिन, कनी मोझी, हेमन सुरेन, बाबुलाल मरांडी, बदरुदीन, अच्मल और राचु शर्टी जैसे प्रमुक नेता भी इस कारिकर में मौझूद रहने वाले हैं इस कारिकर में के जरिये ये सब ही दल आपनी एकता को जनता को सामने रखना चाहेंगे जो लोक सभाचुनाओं से पहले बड़ा शक्ती प्रदर्शन आप इसे मान सकते हैं तो बिहार से लेकर जारकन इसके अलवा और भी जो साउथ के लीडर्स हैं बड़े लीडर्स हैं उनका नाम भी शामिल हैं पश्यम बंगाल की सीम ममता बैनर्जी भी पहुंचने वाली है उत्रप्रदेश के कददावर चेहरे भी पहुंचने वाले हैं तो कुल मिलाकर ये आप कह सकते हैं कि 2019 से पहले जिन तमाम बड़े नेताओं का जिक्र कॉंग्रिस पार्टी करती रही है एक मंच पर लाने की जो कोशिश कॉंग्रिस पार्टी की रही है कही न कहीं कल वो तस जुता है वाजए लेकिन कल ये शक्ति प्रदर्शन के जरीया आप समझ सकते हैं कि आखर आगे की राजीनती कैसी रहने वाली है जिवस के अउसर पर जहां पर मानिये मुख्य मंत्यों की शपत जिलाए जाएगी उसमें हमने निवेदन किया है मानिये कॉंग्रेस अध्यक्ष रहूल गांदी जी से हमारे बुद्पुर्व फिल्धान मंत्री महमोहन सिंग जी और अन्य राजियों के भी हमारे जोशी शन समय निता हैं विशेश रूप से समाजवादी पार्टी के निता, तेनमौल कॉंग्रेस के नितत्व, सीपी-ईए, सीपी-अम के निता, हमारे निपी के समाज निता, साओध के हमारे एडम के बनिता गण। और आप पार्डी के नेता, इन सभी नेताओं से हमने निविदन किया है, उनको आमंत्रित किया है, और मैं पूर्ण विश्वास है कि आज शामोते तक उन सभी नेताओं का कन्फरमेशन और उनकी उपस्तिती जैपूर के इस राजस्थान के सपत समारों में होगी.